चैनल को सब्सक्राइब करें और ताजा अपदेट स्पाने के लिए इस बिल आइकॉन पर किक करें नबे के दशक में आज के दौर जितने टीवी चैनल नहीं हुआ करते थे फिर भी उस दौर में बहुत से बहतरी हिंदी टीवी शोज का निर्मान किया गया था इसके साथ ही कुछ हॉलिवुड टीवी शोज के हिंदी डब्ड वर्जिंज भी उन दिनों में टीवी पे दिखाये जाते थे जिसके लिए बच्चों से लेकर बड़ो तब कंटों इंतजार किया करते थे इस वीडियो में हम आपको नब्बे के दशक के कुछ ऐसे हॉलिवुड हिंदी डब टीवी सीरीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे देखने के बाद आपकी यादे फिर से ताजा हो जाएंगी देनिस देमेनिस यह हैंक कैचन के कॉमिक स्क्रिप पर आधारित सीबियस की उनी सो उन्सेट की लाइव एक्शन स्टेटर्स कॉमेडी थी इसमें डेनिस को एक ऐसे हैवफुल लड़के के रूप में दिखाया गया था जो दूसरे की मदद करने के चक्कर में और मुश्किले खड़ी कर देता था डेनिस मिशेल अपने माता पिता हिन्री और एलस के साथ 627 एल्म स्ट्रीट में रहता था और उसके परोस में ही मिस्टर विलसन अपनी पत्नी के साथ रहते थे जिन्हें डेनिस अपना बेस्ट फ्रेंड मानता था हाला कि मिस्टर विलसन ऐसा नहीं मानते थे Dennis हमेशा Mr. Wilson की help करने के लिए उनके आसपास ही रहता था और ये देखना बहुत ही मज़ेदार था कि Dennis Mr. Wilson की help करने की कोशिश में उनके लिए और भी मुसीब्ते खड़ी कर देता था इसी कारण उन दिनों ये टीवी शो भारत में बच्चों के बीच काफी पॉपुलर हो गया था I Dream of Jeannie 1960 के दशक की शांदार कॉमेडीज में से एक I Dream of Jeannie को सितंबर 1965 से मई 1970 तक NBC पर प्रसारित किया जाता था और 90 के दशक में इसे हिंदी में डब करके Sony TV चैनल पर प्रसारित किया जाता था Larry Hagman और Barbara Eden Abhinit इस अमेरेकी TV शो में अंतरिक श्यात्री, Major Anthony Nelson और 2000, साल पुरानी सुंदर जिनी के लाइफ को दिखाया गया है Larry Hagman जो की एक अंतरिक श्यात्री होते हैं, जिनी के गुरू बनते हैं, जिसके साथ वह प्यार में पढ़ती है और बहुत से मजेदार उतार चड़ाव के बाद आखेकार उनकी शादी हो जाती है उन दिनों में ये टीवी शो कुछ ही समय में, भारत में बच्चों के बीच काफी पॉप्यूलर हो गया था पीविच्ट पीविच्ट एक अमेरिकन टेलिविशन सिट्कॉम फैंटेसी सीरीज है, जिसे ओरिजिनली एबीसी पर 17 सितंबर 1964 से 25 मार्च 1972 तक ब्रॉडकास्ट किया जाता था ये शो एक विच्ट पर बेस्ट था, जो एक साधारन आदमी से शादी करती है, और एक टिपिकल हाउस वाइफ की तरह रहने का वादा करती है लेकिन एक साधारन आदमी से शादी करने वाली विच अपने फैमिली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए कब तक अपनी माजिकल पाउस को चुपा सकती है यही बात इस टीवी शो को बहुत फनी और इंट्रिस्टिंग बनाती है इंडिया में ये शो सोनी टीवी पे दिखाया जाता था और बच्चों के सबसे फेवरेट शोज में से एक था स्मॉल वंडर नबे में इंडिया में Small Wonder TV शो, Hollywood के डब टीवी शोज में से सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला शो हुआ करता था यह शो स्टार प्लस पर दिखाया जाता था, यह शो एक Robotics Engineer के परिवार पर बेस्ट था, जो एक Human Girl के जैसी ही एक Robot Model बनाता है Robotics Engineer Tade Lawson एक Robot, BCI बनाता है जिसे सब विकी बुलाते हैं Ted, Joan और Jamie विकी की पहचान को सीक्रिट रखते हुए, ऐसा दिखाते हैं कि वह उनकी ही बेटी है उनकी एक परेशान करने वाली परोसन है Harriet, जिसे Jamie पर क्रश है और वह उससे शादी करना चाहती है Harriet के पिता, Brandon Brindle, Ted के भी ओस हैं, जो Ted के हर आइडियाज के प्रेडिट चुरा लेते है Honey, I Shrunk the Kids Honey, I Shrunk the Kids एक American Syndicated Comic Science Fiction TV शो है, जो 1908 की फिल्म, Honey, I Shrunk the Kids पर आधारित है ये शो भी Sony Entertainment Channel पे ब्रॉडकास्ट किया जाता था इसमें Wayne Silence की जो की एक अनाडी जीनियस है, और हर समय नए एक्सपेरिमेंट्स और नए गैजट्स बनाते रहते हैं लेकिन हर बार उनसे कुछ ना कुछ गलती हो ही जाती है, जिससे Wayne और उसके परिवार को परेशानी का सामना करना पड़ता है जो dangerous लेकिन adventures से भरे हुए होते हैं एक रिटायर बेस्बॉल प्लेयर, टोनी माइसली, न्यू यॉर्क की एक advertising executive, आंजिला बाउर के घर housekeeping का काम करते हैं एंजिला की crazy mother, मोना रॉबिंसन की help से ये दोनों साथ में ही अपने अपने बच्चों समान्था माइसली और जॉनाथन बाउर की परवरिश करते हैं ये शो भी नबबे में Sony Entertainment Channel पे दिखाया जाता था वैवोल्फ नबबे के दशक में ये TV शो बहुत ही adventures और scary हुआ करता था इस TV शो में इसके में character Eric को एक वैवोल्फ काट लेता है जिस कारण वह भी वैवोल्फ बन जाता है और अपने श्राप से छुटकारा पाना चाहता है ऐसा करने के लिए उसे अपने वैवोल्फ कभीले के फांड को खोजना और मारना होता है ये शो भी Sony TV पर broadcast किया जाता था और सबका favorite हुआ करता था रिपया इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करें धन्यवाद